दोस्तो इस समय हमारी तीनोई सेनों में से कोई सेना सबसे जादा सवदेशी हतियारों का इस्तमाल करती है तो वो है हमारी नो सेना इस समय हमारी नोसेना के जर्वत के जादतर शीव, फ्रिगेट, डिस्ट्रोयर, पेट्रोल वैसल को हम सवदेशी टेकनलोजी के दम पर देश के अंदर ही बना कर तयार करते हैं लेकिन आज भी हम किसी सेक्टर में पीछे हैं तो वो है एक प्रोपल्सन सिस्टम आज भी हमको प्रोपल्सन सिस्टम को लेकर दूसरे देशों के ऊपर ही निर्भर रहना पड़ता है और हमको प्रोपल्सन सिस्टम को दूसरे देशों से इंपोर्ट करना पड़ता है लेकिन अब हमको प्रोपल्सन सिस्टम को लेकर जादा दिनों तक दूसरे देशों के उपर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा अब हम जल्द ही प्रोपल्सन सिस्टम को लेकर भी सेल्फ इंडिपेंडेंट होने जा रहे हैं क्योंकि हाली में ही GRSC यानि की Garden Reach Ship Builder and Engineer की तरफ से बताया गया है कि हमने Finland की कमपणी यानि की कौंसबर्ग के साथ एक M.O.U. को साइन किया है जिसके तहट Garden Reach Ship Builder Engineers कौंसबर्ग कमपणी के Water Jet Propulsion System को भारत के अंदर ही बनाएंगे और Finland की कौंसबर्ग कमपणी की तरफ से अपने Water Jet Propulsion System की टेकनलोजी भारत के साथ शेर की जाएगी Water Jet Propulsion System की बात की जाए तो इनको इस्पेशली छोटी पेंट्रोल वैसल आई स्पीड वैसल में इस्तिमाल किया जाता है अभी तक इस तरीके के Water Jet Propulsion System हम दूसरे देशों से ही लेते आई हैं लेकिन अब फ्यूचर में ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि अब कौंसबर्ग अपने Water Jet Propulsion System की टेकनलोजी भारत के साथ शेर करने वाली है और उम्मीद इस बात की की जा रही है कि आने वाले पांस सालों के अंदर अंदर हमारी नोसेना और हमारी कोस्ट गार्ड की तरफ से 140 से 150 की संख्या में Fast Interceptor Board पेट्रोल वैसल को खरीदा जा सकता है जिससे ये बात तो पूरी तरीके से साफ थी कि हमको अच्छी खासी क्वांटिटी में Propulsion System की जरुवत पढ़ने वाली थी और अगर हम पोड़ी थोड़ी संख्या में दूसरे देशों से Propulsion System को इंपोर्ट करते तो हमको इन Propulsion System की टेकनलोजी नहीं मिल पाती और हमको दूसरे देशों के ऊपर ही निर्भर रहना पड़ जाता इसी बात का सोलुशन निकालते हुए ही गार्डन डी शिप बिल्डर एंड इंजिनियर ने इन वाटर जेट प्रोपल्सन सिस्टम को भारत के अंदर ही बनाने का फैसला लिया है और अब आपी कमेंट करकर बता सकते हैं कि क्या भारत में वाटर जेट प्रोपल्सन सिस्टम को भारत के अंदर बनाने का फैसला सही लिया है या फिर आपका ये मानना है कि हमको दूसरे देशों से ही वाटर जेट प्रोपल्सन सिस्टम को लेना चाहिए था इस बात का अंचर आप केमेंट बोक्स में दे सकते हैं ठेंक्स फोर वोचिंग दिस वीडियो हैव गूड